नमस्कार, news aaj में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ दीप्ति भटनागर। संजय लीला भंसाली की फिल्म पद्मावती रिलीज होने से पहले ही विवादों में है। फिल्म का विरोध करते हुए लोग सड़कों पर हैं और उस पर बैन लगाने की मांग कर रहे हैं। लोगों का आरोप है कि इतिहास से छेड़छाड़ कर फिल्म पद्मावती बनाई गई है, जिससे उनकी भावनाओं को ठेस पहुँची है। राजपूत समाज शासन प्रशासन के सामने बात रखते हुए संजय लीला भंसाली की फिल्म पद्मावती पर बैन लगाने की मांग कर रहा है। राजपूत समाज का कहना है कि इतिहास से छेड़छाड़ कर वीरांगना रानी पद्मावती के लिए गढ़ी गई कहानी काफी शर्मनाक है। अगर फिल्म रिलीज होती है तो राजपूत इसका विरोध करते हुए उग्र आंदोलन करने पर मजबूर हो जाएँगे।
फिल्म पद्मावती जो बनाई जा रही है, ये राजपूतों के अलावा जो हिंदी, हिंदू या हिंदी साहित्य है या हिंदी इतिहास है, हिंदुओं का जो इतिहास है उसके साथ छेड़छाड़ करके इस फिल्म को संजय लीला भंसाली 20 तारीख को माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने भी हमारे राजपूत, सभी राजपूत संगठनों को बुलाया है, इस पर चर्चा रखी गई है। तो मध्य प्रदेश राजपूत समाज और हिंदू मंच जितने भी हैं वो सब मिलकर आक्रोशित होकर इसका एक दूसरा रूप भी ले सकते हैं, जो कि मुझे ऐसा लगता है कि जब हमारे पास कोई चारा नहीं बचेगा तो हम लोग सभी इसका विरोध किसी भी स्तर पर जाके करेंगे।
आपके चैनल के माध्यम से ये आह्वान करना चाहता हूँ कि जो पद्मावती पिक्चर संजय लीला भंसाली द्वारा बनाई गई है कि 20 तारीख को अधिक से अधिक संख्या में हज़ार पाँच हज़ार की संख्या में मुख्यमंत्री के आवास पर चलें और वहाँ पे जाके उस पिक्चर को बंद करने का उनसे हम आह्वान करें, उनको ये चेतावनी भी दें कि अगर ये पिक्चर नहीं बंद की गई तो जैसे जोधा अकबर और ये हमारा मध्य प्रदेश राजपूत समाज, ये वही मध्य प्रदेश राजपूत समाज है, ये वही विनय भदौरिया और देवेंद्र भदौरिया जी की सेना है जिसने जोधा अकबर को बंद कराया था और हम इस पिक्चर को भी बंद करा देंगे, इन टॉकीजों को जला देंगे, जो हम कर सकते हैं उग्र आंदोलन, वो उग्र आंदोलन करेंगे।
राजपूत समाज का कहना है कि फिल्म निर्माता संजय लीला भंसाली विवादित फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। इस बार उन्होंने रानी पद्मावती का अपमान करते हुए गौरवशाली इतिहास को तोड़ मरोड़ कर पेश किया है। राजपूत समाज इस बात को कतई बर्दाश्त नहीं करेगा।
संजय लीला भंसाली द्वारा जो पद्मावती पिक्चर बनाई गई है उसके चित्रण का पुरजोर विरोध करता हूँ। संजय लीला भंसाली यदि इस पिक्चर को बैन नहीं करते तो राजपूत समाज एवं अन्य हिंदू वो मंच एवं हिंदू जन समुदाय इसको, इसका पुरजोर विरोध करेगा।
भोपाल से ब्यूरो रिपोर्ट, news aaj। इसी के साथ बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए news aaj।